अभी आप बेरोजगार है, बिना इज्जत वाले, तो बेरोजगार से थ्री स्टार अगर आपको बनना है तो हमारे साथ जुड़िए, प्रचुर मात्रा में नौकरियां उपलब्ध हैं।
बहुत सारी हैं, क्योंकि बहुत सारे।
बस कमी एक बात की है कि आप आखिरी महीने को कैसे बनाते हो, लास्ट आवर में कैसे मेहनत करते हो। सीजीएल टीयर वन का मेरे दोस्तों जैसे पहले एग्जाम होता था आज भी वैसा ही होना है। Reasoning, general awareness, quantitative aptitude, English comprehension के पच्चीस पच्चीस क्वेश्चन है, हर एक सेक्शन पचास मार्क्स का। एक घंटे में आपको जो है पेपर पूरा अटेम्प्ट करना है। लेकिन मोस्ट इंपॉर्टेंट बात है कि ये पेपर अब नेचर में क्वालिफाइंग है, आपको ये टीयर वन क्वालिफाई करना है। बहुत सारे बच्चों के मन में अब ये लाइन देखते ही वहम चला गया होगा कि बस टीयर वन क्वालिफाइंग करना, यही उनकी बहुत सारी गलती है, क्योंकि जैसा टीयर वन है वैसा ही टीयर टू है, कोई फर्क नहीं, ना सवालों के लेवल में कोई फर्क है, ना सिलेबस में कोई फर्क है, बस हल्का सा फर्क है दोस्तों, क्वेश्चंस थोड़े कम ज्यादा कर दिए गए हैं, सेक्शन यही चारों पूछे गएंगे। तो यानी कि जैसा तैयारी का पैटर्न आपका टीयर वन का रहेगा, टीयर टू में भी आपको उसी तरीके से तैयारी करनी है। एक है टीयर वन आसान ही होगा, आप देखेंगे कि तीन चार साल का पैटर्न आप एनालाइज करो, कभी भी बहुत ज्यादा डिफिकल्ट पेपर नहीं बनाया गया। अगर जैसे पच्चीस शिफ्ट हो रही हैं तो ऐसा तो जरूर देखा गया कि दो तीन शिफ्ट ssc ने ऐसी बना दी कि बच्चों के पसीने निकल गए उसमें, लेकिन बीस बाईस शिफ्ट हमेशा से एवरेज ही बनाई गई हैं। तो मेरे कहने का पर्पज है कि आप बिल्कुल भी हाई लेवल क्वेश्चंस की प्रैक्टिस ना करें। जो प्री में जैसा कंटेंट आता है, जैसा सवाल पूछा जाता है, आप उसी को लगाएं। और उसका सबसे बेहतरीन तरीका क्या है कि लास्ट महीने में आप केवल प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पे ध्यान दें। जो CHSL, MTS, Cpo इन सब एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, इनको तो प्रीवियस ईयर के अलावा कुछ पढ़ना ही नहीं है। और जो बच्चे सीजीएल को टारगेट कर रहे हैं वो टीयर वन के लिए केवल टीयर वन के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस करें। एक बात और कि मुझे अच्छी तरीके से पता है कि आपको कैलकुलेशन से बहुत ज्यादा डर लगता है, कैलकुलेशन आपकी खत्म है, तो कैलकुलेशन को सुधारने का एक ही तरीका है कि अपने मन से डेसिमल का डर खत्म करिए, दशमलव का। दशमलव देखते ही आपकी हालत खराब होने लगती है। तो जब तक आपके अंदर दशमलव का डर रहेगा कुछ नहीं होने वाला। पहाड़ याद करिए एक से लेकर तीस तक। कुछ बच्चे कहते हैं सर इक्कीस का पहाड़ा याद करने की ट्रिक क्या? भाई ट्रिकों से कुछ नहीं याद करना है, जो भी कैलकुलेशन के फंडे होते हैं वो आपको ट्रिकों से याद नहीं करने, क्योंकि अगर आप अपना कीमती समय ट्रिकों से ही कैलकुलेट करने में निकाल दोगे तो एक्चुअल समय जो बचाना था वो बचाया कहां आपने, वो तो आपने खराब किया केवल। स्क्वायर आप एक से लेके पचास तक याद करो मेरे हिसाब से, और क्यूब आपको एक से लेके पच्चीस तक याद करने। डेली कम से कम बीस से पच्चीस मिनट आप अपनी सेल्फ प्रैक्टिस की सुधार पे दीजिए। उसमें आपको करना क्या है, प्रीवियस ईयर में बहुत सारे क्वेश्चंस ऐसे जो कैलकुलेटिव होते हैं, उनको आप कोशिश करो, जैसे कि प्रॉफिट लॉस में आपको मिल जाएंगे, परसेंटेज में आपको मिल जाएंगे। आजकल एग्जामिनर सीधी सीधी परसेंटेज वैल्यू नहीं देता, दस पंद्रह बीस सत्रह उन्नीस इकतीस दशमलव में भी देने की कोशिश करता है। तो कैलकुलेशन सुधारने का मतलब है कि आप ये करो कि आप एक्चुअल में कैलकुलेशन ना करके ऑप्शन से, यूनिट डिजिट से, डिजिटल सम से, अप्रोक्सीमेशन से सवालों को कितना टैकल कर पा रहे हो। मैं बहुत सारे क्वेश्चंस आपको कराता हूं, आपने देखा कि मैं इतनी कम कैलकुलेशन करने की कोशिश करता हूं कि सवाल के ऑप्शन से ही उसको निकाला जाए। ये स्किल आप, आप डेवलप करिए। समय काफी है, कुछ बच्चों के मन में ये आ जाता है कि सर सिलेबस कैसे कंप्लीट करें, हमने तो अच्छे से पढ़ाई नहीं करी, नहीं हमने कोई बैच लिया, हम ऐसे यूट्यूब पे उधर उधर से थोड़ी बहुत वीडियो देख लेते थे। तो सिलेबस कंप्लीट करवाने की लास्ट आवर में जिम्मेदारी हमारी है। मैं यूट्यूब पे फ्री प्रैक्टिस सेशन लेके आऊंगा, लेकिन इस बार हम एक अच्छी चीज करेंगे और बेहतर चीज करेंगे कि हर चैप्टर से मैं आपको सौ सौ सवालों की क्वेश्चन की पीडीएफ दूंगा और उनके सॉल्यूशन की भी पीडीएफ दूंगा। हर चैप्टर से आप उन सौ सौ सवालों को लगा लो और मैं गारंटी देता हूं कि आपको उनसे मिलते जुलते सवाल ही टीयर वन के एग्जाम में देखने को मिलेंगे। ठीक है, ऐसा हमने पहले कभी नहीं किया। और हर चैप्टर में उसके वेटेज के हिसाब से, जैसे ज्योमेट्री में ट्रिग्नोमेट्री अलजेब्रा से ज्यादा सवाल आते हैं तो उसमें और भी क्वेश्चन ज्यादा देने की हम कोशिश करेंगे। बहुत ही ज्यादा बेनिफिट होगी रादर देन कि आप एक चैप्टर के अगर आप प्रीवियस ईयर के सवाल ढूंढने लगो ना पिछले चार साल के, तो सात सात सौ आठ आठ सौ क्वेश्चन सवाल एक सिंगल चैप्टर से मिलेंगे। तो मैं आपको उस भसड़ को, आपकी उस जो आप रिसर्च करते हो उस काम को मैं करूंगा और मैं आपको उसमें से सौ खरे सवाल आपको निकाल के दूंगा जो आपको सॉल्व करने हैं। और Telegram Channel पे अपलोड होंगी पीडीएफ, जो डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक है, वहां से Telegram Channel को जरूर ज्वाइन कर लें। अब हम सेपरेट चीजों की बात करते हैं। रीजनिंग, जो ताबड़तोड़ स्टूडेंट होते हैं वो रीजनिंग की ज्यादा टेंशन लेते नहीं है, क्योंकि उनको पता है ssc की रीजनिंग मैं कर लूंगा। बैंक की रीजनिंग में ऐसा नहीं है, बैंक की रीजनिंग बच्चे को रुला देती है, बहुत कठिन होती है। तो रीजनिंग के लिए लास्ट उसमें केवल आपको पिछले चार साल के 18, 19, 20, 21 के केवल प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन सॉल्व करने, मतलब आपको मॉक टेस्ट लगाने, ओनली नथिंग एल्स रीजनिंग में उसके अलावा आपको और कुछ करने की जरूरत नहीं है। सीजीएल के अलावा आप CHSL और Cpo के भी लास्ट ईयर के रीजनिंग के क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं, समझे? अलग से पढ़ने मत बैठ जाना बिल्कुल भी। हालांकि जिन चैप्टर में कंसेप्ट होते हैं डाइस वाले में है भाई, और उसको आप एक बार देख सकते हो, कैलेंडर में कुछ कंसेप्ट होते हैं उनको आप देख सकते हो, बाकी रीजनिंग आप खुद से कर लोगे, ठीक है ना। लेकिन मेंस में आपको रीजनिंग पढ़नी पड़ेगी, हो सकता है कि वो पजल दे दे, बच्चों को, को परेशान भी तो करना है थोड़ा सा, तो रीजनिंग, रीजनिंग का पढ़ने का जो नजरिया है वो मेंस पे अलग होगा। लेकिन प्री में आपको केवल मॉक टेस्ट लगाने हैं, एटलीस्ट 200 तो आप सॉल्व कर ही लो कम से भी कम एक महीने पर, पॉसिबल है, कोई कठिन बात नहीं है, ठीक है भाई। ना इंग्लिश, इंग्लिश की बात करते हैं, देखो मेरे को खास ज्यादा इंग्लिश आते नहीं, जितना मैं अपने हिसाब से जानता हूं मैं उतना बताऊंगा। वोकेबलरी इंग्लिश का सबसे इंपॉर्टेंट सेक्शन है, ओके, जिसकी वोकेबलरी मजबूत होगी उसका इंग्लिश का रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन, अब उसका पैसेज पैराग्राफ सब कुछ उसका स्ट्रांग होगा। तो वोकेबलरी आप याद करते ही आ रहे हो, अब उसकी थोड़ी सी फ्रीक्वेंसी और बढ़ा दो, और जितनी वोकेबलरी आपने आप याद करें उसको डेली बेसिस पे हल्का हल्का रिवीजन करना भी शुरू करो।
मैं मैं मिनिमम बात कर रहा हूं कि मिनिमम 50 वन वर्ड, 50 इडियम्स, 30 एंटोनिम, 30 सिनोनिम या इनके मीनिंग्स आपको डेली करने हैं। अगर आप इससे कम कर रहे हो तो फ्रीक्वेंसी बढ़ाइए अपनी, और जितने आपने याद कर ले उसको रिवीजन करिए मेरे दोस्तों। ग्रामर में आपको डेली हर एक चीज की प्रैक्टिस करनी है। 30 voice question, narration, 50 error, minimum 40 to 50 question आपको एरर के पर डे देखने हैं, ठीक है। रीडिंग की हैबिट जो है ये मैं आपको मिनिमम सजेस्ट कर रहा हूं मॉक टेस्ट के अलावा। इंग्लिश पे दो ढाई घंटा डेली दीजिए, क्योंकि इंग्लिश का जो ज्यादा वेटेज है वो आपको मेंस में भी फायदा करेगा। गणित से ज्यादा वेटेज इंग्लिश का है। जहां से जो ज्ञान मिले, बेहतर ज्ञान मिले, वहां से लपेट लीजिए। होता क्या है कि आजकल एंटरटेनमेंट के बीच में स्टडी कराई जाती है, ऐसा नहीं होना चाहिए। स्टडी के बीच में जहां आपको थोड़ा बहुत हल्का एंटरटेनमेंट देखने को मिले वहां से पढ़िए। इंपॉर्टेंट है स्टडी, इंपॉर्टेंट है, एंटरटेनमेंट नहीं। आजकल स्टूडेंट वो वीडियो देखते हैं जो इंटरेस्टिंग है, एंटरटेनमेंट है। नहीं, आपको इंटरेस्टिंग चीज पे ध्यान नहीं देना, आपको केवल कंटेंट पे ध्यान देना है। आपको एक टीचर को केवल उसके कंटेंट के बेसिस पे जज करना और किसी चीज के बेसिस पे नहीं। जनरल अवेयरनेस, देखिए जनरल अवेयरनेस में मैं दो ढाई घंटा जनरल अवेयरनेस पढ़ना बहुत है। करंट अफेयर बहुत बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, लेकिन अगर आपने बिल्कुल करंट अफेयर नहीं पढ़ा है तो ये तो पॉसिबल है नहीं कि आप सारा करंट अफेयर पढ़ लो। बहुत सारे यूट्यूब चैनल है जिन पे मंथली या क्वार्टरली, हाफ ईयरली की वीडियोस होती है करंट अफेयर की, लंबी लंबी वीडियोस, तो आप उनको देख लो, उससे आपको करंट अफेयर का एक सीक्वेंस तैयार हो जाएगा कि सबसे ज्यादा पांच छह क्वेश्चन आपके करंट अफेयर आते हैं, ठीक है ना। आप डेली करंट अफेयर करने का कोई मतलब है नहीं। जो लॉन्ग वीडियोस पड़ी हुई है जिनमें ईयरली मंथली कवर किया गया, आप उसको देखो। स्टैटिक जीके में जो इंपॉर्टेंट चीज है वो याद करिए। आप ऐसा नहीं कर सकते कि आप पूरी पॉलिटी शुरू से लेके एंड तक लेके बैठे हो और आप उसको रट रहे हो, उसको याद करो, कोई फायदा नहीं, ना ही वो कवर होगा, ठीक है ना। जो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीजें हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, क्वेश्चन के साथ आप प्रैक्टिस करो प्रीवियस ईयर की, वो ज्यादा बेनिफिशियल।